नमस्ते दोस्तों, आज हम साबूदाना के वड़ा बनाएंगे जो व्रत में खाए जाते हैं। उसके लिए सबसे पहले काली मिर्ची को अच्छे से पीस लेना है। बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, थोड़ी सी दरदरी रखना है जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब मूंगफली के दाने ले लिए, इनको भी पीस लेना है। दरदरा ही पीसना है, थोड़ा सा खड़ा रहता तो अच्छा लगता है, बहुत महीन नहीं पीसना है। ये साबूदाना के बड़े खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, इनको व्रत में भी खा सकते हैं या फिर ऐसे ही बना के खा सकते हैं, क्योंकि बहुत टेस्टी लगते हैं और हेल्दी भी रहते हैं। देखिए बढ़िया सा पीस लिया है और दरदरा ही पीसा है। अब इसको निकाल लेना है कटोरी में। और यही तरह से बनाई हो तो बहुत ज़्यादा नीक लागत है बड़ा। हम तो पहली बार ही बना रहे हैं, लेकिन पहली बार बनाया तो बहुत अच्छा लगा बड़ा। ऐसे देखते थे और खाए कभी नहीं थे। खिचड़ी बहुत बार खाई है। अब उबले आलू ले लिया है, दो तीन आलू ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, अपने हिसाब से आलू डाल सकते हैं। ये ठंडे आलू हैं। अब इनको कद्दूकस कर लेना है। ऐसा करने से बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। तीन आलू हमने ले लिया और कद्दूकस कर लिया है। साबूदाना तीन घंटा पहले भिगो दिया था। भिगोने के लिए जितना साबूदाना है उतना ही पानी डाल देना, बराबर करके ही डालना है, बस थोड़ा सा आधा इंच ऊपर कर देना है पानी, तो बढ़िया सा फूल जाता है। अब इसमें हरी धनिया डाल दिया और हरी मिर्च डाल दिया है और नमक डाल देना सेंधा वाला व्रत में खाने वाला। अब मूंगफली डाल देना है, थोड़ा सा नींबू निचोड़ दिया है, इससे टेस्ट बढ़ जाता है, थोड़ा सा चटपटा टेस्ट हो जाता है। अब सारी चीज़ें मिक्स कर देना है, बढ़िया सा मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा साबूदाना बचा उसको भी डाल देते हैं। पहले सोचा था कुछ और बनाएंगे, लेकिन हमने सोचा कहाँ रखें, चलिए बना लेते हैं। और दाने भी बचा लिए थे उनको भी डाल दिया है। थोड़ा सा नमक और मिक्स कर देना है क्योंकि चीज़ ज़्यादा हो गई है। बढ़िया सा मिक्स हो चुका है। अब हाथ को साफ़ कर लेना है, नहीं तो ऐसे नहीं बनाते बनते हैं। अब थोड़ा सा हाथ में घी लगा लेना या फिर पानी भी लगा सकते हैं, तो आसानी से बन जाते हैं, तो हाथ में नहीं चिपकता है फिर। देखिए पतले पतले बनाना है क्योंकि ये फूल जाते हैं। जब पतले बनाएंगे तो क्रिस्पी बनते हैं, अगर मोटे बना देंगे तो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। फिर थोड़े से बना के रख लेना है तलने भर के, बनाते जाना और तलते जाना है।
व्रत के लिए बना रहे हैं तो घी में तलिए या फिर मूंगफली के तेल में तलिए। अगर ऐसे बना रहे हैं तो किसी भी तेल में तल लीजिए, बहुत अच्छे लगते हैं। हम तो बिना व्रत के बना रहे हैं तो इसलिए हमने रिफाइंड तेल ले लिया है। वैसे हम ज़्यादा चीज़ें सरसों के तेल में बनाते हैं, लेकिन इस बार ले आए थे। ज़्यादा यूज़ हम सरसों का करते हैं क्योंकि वो बहुत हेल्दी रहता है और घर का तेल रहता है तो शुद्ध रहता है। थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देना है, तब इनको पलटना है, नहीं टूट जाते हैं। देखिए फूलने लगे हैं और क्रिस्पी भी होने लगे हैं। देखिए कलर बहुत अच्छा आ चुका है, अब इनको निकाल लेना है। अब सेकंड बैच के भी डाल देना है। ये भी बढ़िया से कलर में आ चुके हैं, इनको भी निकाल लेना है। ये खाए में बहुत ज़्यादा नीक लागत है, बच्चन को तो बहुत ज़्यादा पसंद आवत है। चाय के साथ बहुत अच्छे लागत हैं। इस बार हमने करी पत्ता डाल दिया थोड़ा सा, थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल दिया है। ये वाला टेस्ट और अच्छा लग रहा था क्योंकि इसमें थोड़ा सा करी पत्ता भी पड़ा है। देखिए कितने बढ़िया बने हैं, बढ़िया सा क्रिस्पी बने हैं। पतले बनाएंगे तो क्रिस्पी बनेंगे, अगर मोटे बना देंगे तो इतना क्रिस्पी नहीं होते हैं और बहुत हेल्दी और बहुत टेस्टी लगते हैं। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। आप लोगों का हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। आपको अपना कीमती समय दिए के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ढेर सारा ख्याल।